रावण जब माता सीता को अपहरण करके लंका लेकर आया, तब उसने माता सीता को अपने देश की सबसे सुंदर वाटिका यानी अशोक वाटिका में रखा था। यहाँ पर अनेक प्रकार के स्वादिष्ट और रसीले फल लगे हुए थे। रावण उनके लिए रोज़ स्वादिष्ट व्यंजन बनवाता था, लेकिन माता सीता ने कभी भी लंका का भोजन और फल ग्रहण नहीं किया था। इसके पीछे एक बहुत ही बड़ा रहस्य था, तो चलिए जानते हैं। माता सीता को लंका में कभी भी भूख ही नहीं लगी, क्योंकि जिस दिन रावण माता सीता को लंका लाया था, उसी दिन रात के समय ब्रह्मा जी ने इंद्रदेव को आदेश दिया कि आप जाकर माता सीता को कुछ भोजन कराएं। ब्रह्मा जी का आदेश पाकर इंद्रदेव तुरंत माता सीता के लिए खीर लेकर अशोक वाटिका पहुंचे और उनसे मिलकर कहा कि इस खीर को खाने के बाद आपको लंका में कभी भी भूख नहीं लगेगी। वो खीर का भोग एक दिव्य भोग था, जिसे खाकर माता सीता की भूख मिट गई थी। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल DHWANI ASTRO को सब्सक्राइब करना ना भूलें।